और दोस्तों आज हमारे पास है मी टीवी का 4X जो अभी अभी लॉंच हुआ है जियां और यह 4K Ultra HD TV है इसमें अलग-अलग sizes आते हैं 40 इंच आता है 43 इंच जो हमारे पास है 50 इंच है and 65 इंच भी है and 55 इंच भी है तो बहुत सारे अलग-अलग resolution sizes में आता है मी टीवी 4X की एक खास बात है शाओमी कहता है कि this is 4K for the masses इसका मतलब aggressively priced and that is true क्योंकि यह जो है दोस्तों 4K TV आपको 25,000 में मिलता है अगर आप सबसे बड़ा वाला लेंगे 65 इंच वो आपको मिलेगा कुछ 54-55,000 मे and for that price I think these are excellent TVs लेकिन दोस्तों पहले इसे unbox करते हैं देखते अंदर बाहर क्या है और उसके बाद में आपको बताते हैं मुझे इस टीवी के बारे में क्या लगता है लेकिन दोस्तों मी टीवी 4X को unbox करने से पहले पहली बार हमारे चैनल पहले हो तो subscribe करना मत भूले बेल आइकन बजाईए all कीजे ताकि हमारे वीडियो के सब notification आपको immediately मिल जाए दोस्तों box खोलने से पहले आपको बता दूं box के उपर क्या लिखा हुआ है 4K Ultra HD already बता दिया है Dolby Audio है इसमें DTS HD Sound Patch World 2.0 है HDMI है dedicated buttons for Netflix and Prime Video है YouTube है Chromecast built-in है Google Assistant है और Google Play Store है Now let's open the box मैं कहूंगा थोड़े slow थे थोड़े laggy थे बट मुझे इसके साथ ऐसे बिल्कुल नहीं लगा दोस्तों जैसी आप TV चालू करोगे यह जो Android TV का आपको UI मिलेगा वो मिलेगा अगर आपको patch wall में जाना है तो right hand side में जाए left hand side में और फिर आपको patch wall 2.0 का जो UI है वो मिलेगा और हाँ दोस्तों यह जो remote है आपको दिख रहा है यह remote यह बहुत user friendly है आपको home और फिर patch wall में जाने के लिए dedicated buttons है साथ में netflix और prime video का button है volume up and down है and yes google assistant आपको मिलता है जी हाँ voice search का support है इसमें open track and tech youtube channel sure here's tracking tech on youtube there you go it is that fast मुझे एक बात जैसे मैंने पहले भी कहा जैसे मैंने दोस्तों आपको बताया बहुत responsive है and I think that is the highlight of this TV वैसे दोस्तों पुराने me TVs और अभी जो 4X आई हुए उन TVs का remote अगर आप compare करोगे तो आप देखोगे बहुत difference है extra buttons है इसमें लेकिन वो फाइदे के हैं दोस्तों आपको patchwall 2.0 के बारे में बता दू बहुत सारी नए partners add किये हुए आप देख रहे हो जो content दिख रहा है यह directly आप प्ले कर सकते हो क्योंकि direct partnership किये शाओमी ने in production houses के साथ और हाँ दोस्तों आपको news channel मिलते है regional tv shows बहुत सारे मिलते हैं जहां पर without subscription आप directly देख सकते हो through internet यह पहले patchwall में नहीं था यह जो deep integration किया है अलग-अलग production houses के साथ उसकी वज़े से आप यह सब चीज़े directly देख पाते हो और हाँ दोस्तों android pie 9.0 के उपर है इसका मतलब latest software है patchwall भी 2.0 है which is again latest that is a plus दोस्तों अगर specifications की बात की जाए तो इसमें 64 bit quad core processor आता है 2 GB RAM and 8 GB onboard storage आता है दोस्तों अगर ports की बात करते हैं तो इस tv में आपको 3 HDMI ports मिलेंगे साथ में 2 USB ports और बाकी जो standard होते हैं tv के साथ वो सब आते हैं दोस्तों मैं कहूंगा अच्छी build quality है पीछे की तरफ hard plastic है लेकिन अगर bezels के पास आप देखोगे तो मैं कहूंगा average bezels है पतले नहीं है this is a 43 inch और आप देख रहे हो कुछ around 1 cm के जितने आपको bezels चारो तरफ मिलेंगे but इतना कहूंगा कि quality is good by the way दोस्तों आपको बोल दू बड़े screen को जो भी आपके phone के ऊपर है वो आपको बड़े screen पे दिखाना है तो बहुत easy है क्यों क्योंकि built-in chromecast का support है अलग से chromecast लेने की ज़रूरत नहीं है वैसे दोस्तों और एक चीज़ आपको बोल दू Xiaomi और Google ने partnership की है और वो लेके आए है data saver mode क्योंकि बहुत सारा ज data saver mode भी है इसमें and now let's talk about audio and video 20 watt के speakers आते हैं down facing है और मैं कहूंगा ठीक ठाक है सही में loud है quality के मामले में मैं कहूंगा average है but what do you expect 25,000 का TV है ये बहुत सारी चीज़े दे रहा है and audio भी doll भी है तो quality खराब नहीं है loudness है quality मैं कहूंगा average है और video के मामले में क्या कहूं दोस्तो 4K क panel है and it is not a QLED तो QLED के साथ QLED या OLED के साथ आप compare नहीं कर पाओगे बट जितना भी मैंने देखा है colors वगरे बहुत अच्छे दिखते हैं मैंने YouTube पे बहुत सारे 4K videos वगरे प्ले किये natively 4K videos हमने इसके उपर चला है सब कुछ चलते है in fact 1TB की USB hard disk लगाई उसके उपर हमने 4K videos देखे मुझे अच्छे लगे इतने ज्यादा पंची colors नहीं है बट दिखने को बहुत pleasing है अच्छे दिखते हैं and the best part is of this TV responsiveness जो भी मैं उसे करने कहता हूं immediately करता है जी हां जो भी command देता हूं इस remote के साथ तो finally दोस्तो मेरे first impressions इस TV के बारे में क्या है I am happy with this TV especially दोस्तो price 25,000 में you are getting quite a lot 4K panel मिल रहा है Chromecast मिल रहा है official Android मिल रहा है Google Assistant का support है Netflix Prime Video के साथ direct partnership है Xiaomi की जिसकी वैसे आप immediately play कर पाओगे और वैसे भी Xiaomi ने patch world 2.0 में बहुत सारे बहुत सारा content डाला हुआ है जो directly आप देख होगे so there is a lot to like about this TV especially at this price वैसे दोस्तो आपको अगर कोई भी सवाल है इस TV के बारे में जरूर कमेंट सेक्शन में पूछिएगा मैं पूरी कोशिश करूंगा दोस्तो की FAQ का पूरा एक वीडियो बनाओ ताकि आपके सब जो सवाल है उनके जवाब आपको मिल सके चलिए दो